हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज मैं अप मेरी कैट के लिए एक बेल्ट बना रही हूँ उसके गले में डालने के लिए तो मैंने सोचा यह वीडियो आपके साथ शेयर करो मैंने लिया है षत्य कि preheए माईक्रेंक यह उसके लिए मुझे चाहिए माईक्रें में लिया लिया है उप्लियो अ किछिन का घृत्यडिकि मैंने अपके अब का पता Amrila को देखो मुझे लिया है harusूद ऐक टो में साथ हूद करेंगे कर दो को आद्म और लिया है तो उनको कोई तकलिफ ना हो, इसको ध्यान में रखके हमें उनके लिए बेल्ट बनाना है, तो इसलिए मैंने सभी चीजे लाइट ली है, इसका ज्यादा बेट नहीं है, इसका भी ज्यादा बेट नहीं है, और ये जो मैंने बेल ली है, ये भी हलकी है, लाइट बेट है, तो इसलिए मैंने सारा सामर लाइट लिया है ताकि उनको कोई तकलिफ नाओ और मैंने मेरी कैट का गले का साइज है वो मैंने नाप लिया है वो 13 इंच है तो हमें रेडी बेल 13 इंच का बनान है मुझे तो देखिए ध्यान रखिए कि जब भी आप किसी एनिमल का साइज लेते हो तो थोड़ा मतलब लूज ही लिजिए क्योंकि अगर आपने बेल्ट ताइट बनाया तो उनको प्रॉब्लम भी हो सकती है इसलिए ध्यान में रखकर उनकी सेफटी ध्यान में रखकर आप बेल्ट तो मैंने यहां पर 13 साइज लिया है और मैंने थोड़ा ओर साइज लिया है क्योंकि उसे थोड़ा लूज हो तो मैंने यहां पर दो कॉड लिये है यह मेरी दो मिटर की कॉड है सिंगल दो मिटर तो देखिए फ्रेंट से मेरी क्याट है इसका नाम ब्लाक ही है मैं इसके लि छोटा हूग है और यह हमारी कॉड है सिंगल 2 मीटर की कॉड है उसे मने इस तरह से डबल कर लिया जैसे कि हम रिंग को अटेच करते हूज असी Means इस हूप में कॉड डाल दिये मॉस्त दुसरा कॉड लेंगे ठीकिसी तरह से इसे भी डबल कर लेंगे यहां पर एक सिंपल नॉट लगा देंगे हम इसी तरह से सिंपल नॉट लगाते हुए यह कॉलम रेडी कर लेंगे कि यहां पर मैंने जो नॉट है वह तेरा नॉट तक यह नॉट लगा है अब मैं यहां पर बीच में दो कॉड लूँगी बीच वाले और इसमें बीट्स डाल दूँगी फिर से यहां पर नॉट लगाऊंगे बीच डालने के बाद हमें यह बेल इसके अंदर डालने है तो जो साइड वाला कॉड है इसमें हमें यह बेल डाल देंगे इस तरह से और यहां पर और एक नॉट लगा देंगे और फिर से यहां पर और एक बीच डाल देंगे झाल झाल यहां पर जितने में नॉट लगाए थे उतने ही नॉट मैंने यहां तक लगाए है और बीच में मैंने दो बिट्स डालके यहां पर बेल लगा लिया अब हमें यहां पर इसे रिंग अटेच करेंगे यह हमारी कीचेन रिंग है तो देखें फ्रेंट्स यह जो रिंग हमने इसे अटेच की इसके बाद मैंने हाप पर एक नॉट लगाया अब बबबबबबबब बबबबबबबबबबबबबबबबब इससे पर दो पर दो दो बीच डाल आइंगे कट कर देंगे एक इंच के डिस्टन्स पर मैंने इसे कट कर दिया इसे जला कर स्टिक कर देंगे इस तरह से प्लेन करेंगे से क्योंकि यह अगर कुछ रह गया ठीक से हुआ ने तो इससे डामेज भी हो सकता है एनिमल को देखिए आपे कुछ भी लगने ही रहा है इस तरह से एक दम प्लेन कीजिए इसे इसलिए मैं हाथ से कर रही हूँ ताकि यह प्लेन हो जाए देखिए आपे कुछ भी लगने ही रहा है तो इसे इस तरह से हम राउन करेंगे और यह जो होके इसे इस तरह से कीचते हैं इस हूप को इस तरह से कीच के इस रिंग को इसके अंदर डालेंगे तो देखिए यह गोल शेप में इस तरह से यह हमारे ब्लैकी का बेल्ट रेडी है अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना बुले तो देखिए इस तरह से मैंने इसे बेल्ट डाला है और मैंने यह बेल्ट थोड़ा लूजी रखा है देखिए कितना अच्छा लगता है यह मीचे से यह बहुत ही शरारती है हमारी ब्लैक की के दूट जा रहते है और शेली रखालए यह बेल्ट वस्तवाब कीजिए और शेयर के अजिए, लुए झालत वाल्ट तरह से बड़ हैजिए, पस्तवाब ब्लैक की रखाव़ा ग्रे, चल्वार्णाटाम कीजिए, आसे वह बाले, ईसे यह बहार स्भीना प्रीए गनाने झाल झाल